हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हो आप लोग? I hope so अच्छे ही होंगे। दोस्तों अगर आप भी अपने फ़ोन से कुछ इस तरह का पोस्टर बनाना चाहते हैं डॉक्टर Bhimrao Ambedkar जी के पुण्यतिथि का, जो कि है छः दिसंबर को, तो बहुत ही आराम से बना सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको इस वीडियो को शुरू से अंत तक बहुत ही अच्छे से देखना है ताकि आप खुद से ऐसे पोस्टर डिज़ाइन कर सको। दोस्तों इसका PLP FILE मैं आपको दे दूंगा। PLP FILE में पासवर्ड लगा होगा और पासवर्ड आपको वीडियो में दो स्टेप में देखने को मिलेगा, तो इसीलिए आप वीडियो को शुरू से अंत तक बहुत ही अच्छे से देखिएगा ताकि आपको PLP FILE का पासवर्ड मिल जाए और जिप फाइल को आप अनजिप कर सके। दोस्तों ऐसे पोस्टर बनाने के लिए आपको अपने फ़ोन में एक एप्लीकेशन की ज़रूरत पड़ती है जिसका नाम है pixel lab. Pixel lab application का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप डाउनलोड कर लेना। प्ले स्टोर पे भी आपको बहुत ही ईजिली मिल जाएगा। चलिए दोस्तों समय न गवाते हुए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। उससे पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, अगर आप पहली बार हमारे चैनल पर हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी वीडियो अपलोड करूँ तो नोटिफिकेशन के द्वारा आपके पास सबसे पहले पहुँचे। और दोस्तों वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा। चलिए दोस्तों यहाँ से करते हैं हम वीडियो को कंटिन्यू। दोस्तों अपने फ़ोन में पिक्सल लैब एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद जैसे ओपन करेंगे तो न्यू में कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। बीच में दिखेगा कुछ इस तरह का न्यू टेक्स्ट। सबसे पहले यहाँ से आपको न्यू टेक्स्ट को डिलीट कर लेना है। न्यू टेक्स्ट को डिलीट करने के लिए लेफ्ट साइड में ऊपर एक डिलीट का बॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद मैं जो PLP FILE दूंगा उसको ओपन करना है। दोस्तों अगर आपको PLP FILE download करने नहीं आता, ओपन करने नहीं आता और पिक्सल लैब एप्लीकेशन में ऐड करने नहीं आता तो इस पे मैंने ऑलरेडी वीडियो बना रखा है, उस वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लीजिएगा। चलिए यहाँ से मैं अपना PLP FILE open कर लेता हूँ। PLP FILE open करने के लिए राइट साइड में सबसे ऊपर थ्री डॉट पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से तीसरे नंबर ओपन PLP FILE पे जाएंगे। जैसे ओपन PLP FILE पे जाएंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस वहाँ आपको देखने को मिलेगा। अगर आप अपने पिक्सल लैब एप्लीकेशन में PLP FILE ADD करोगे तो दोस्तों यहाँ से आपको जिसका पोस्टर या बैनर डिज़ाइन करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे, एक बार ओके करके एक बार हम कुछ इस तरह से बैक आ जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा PLP FILE कुछ इस तरह से ओपन हो चुका है। दोस्तों अगर इसमें कुछ भी एडिट करना चाहते हैं आप अपने हिसाब से तो बहुत ही ईजिली कर सकते हैं। उसके अलावा दोस्तों आप अपना फ़ोटो PNG लगा सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं और अपने सोशल मीडिया का जैसे कि फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, यूट्यूब का यूज़र नेम दे सकते हैं। तो दोस्तों आप अपना फ़ोटो PNG इस पर कैसे लगाएंगे? अपना फ़ोटो PNG लगाने से पहले जो फ़ोटो PNG इस पर लगा होगा इसको आपको डिलीट करना है। इसको डिलीट करने के लिए कुछ इस तरह से हम एक बार फ़ोटो PNG को सेलेक्ट कर लेंगे। लेफ्ट साइड में ऊपर डिलीट का बॉक्स बना हुआ है, इस पर क्लिक करके यहाँ से ओके कर देंगे तो ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद जो फ़ोटो पीएनजी आप अपना लगाना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करने के लिए लेफ़्ट साइड में सबसे ऊपर प्लस के आइकन पे क्लिक करेंगे, सबसे नीचे से दूसरे नंबर फ्रॉम गैलरी में जाएंगे और गैलरी में से अपना फ़ोटो पीएनजी जो आप लगाना चाहते हैं वो सिलेक्ट कर लेंगे। कुछ इस तरह से दोस्तों हमने फ़ोटो पीएनजी सेलेक्ट कर लिया है। इसको थोड़ा सा मैं क्रॉप कर लूँगा कुछ इस तरह से नीचे से, और यहाँ सबसे नीचे राइट साइड में राइट कर देंगे। जैसे राइट करेंगे तो कुछ इस तरह से आपके स्क्रीन पे फ़ोटो पीएनजी आ जाएगा। फ़ोटो पीएनजी पे टैप करके दोस्तों कुछ इस तरह से इसको नीचे ले आएंगे और यहाँ पे लाने के बाद आप अपने फ़ोटो पीएनजी को आप अपने हिसाब से बहुत ही अच्छे से फ़ोटो पीएनजी को एडजस्ट कर लेंगे दोस्तों, ताकि देखने में कुछ इस तरह से अच्छा लगे। जैसे आपका फ़ोटो पीएनजी फिट हो जाएगा उसके बाद दोस्तों नाम चेंज करने के लिए नाम वाले ऑप्शन पे जाएंगे, डबल टैप करके यहाँ से सबको बैक कर देंगे। जो भी आपका नाम होगा दोस्तों कुछ इस तरह से आप अपना नाम यहाँ पे लिख लेंगे। जैसे कि इनका नाम है दिनेश लाल यादव, तो मैं इनका नाम यहाँ पे लिख दूंगा सिंपली, और राइट साइड में सबसे ऊपर ओके कर देंगे। तो जैसे ओके करेंगे तो यहाँ पे आपको अपना नाम देखने को कुछ इस तरह से मिलेगा। इसके अलावा अगर दोस्तों आप अपने सोशल मीडिया का कुछ भी यूज़र नेम देना चाहते हैं, जैसे कि फेसबुक, इंस्टा, ट्विटर, यूट्यूब, तो बहुत ही ईजिली दे सकते हैं। सोशल मीडिया का यूज़र नेम देने के लिए सोशल मीडिया के यूज़र नेम पे जाएंगे, डबल टैप करके यहाँ से सबको बैक कर देंगे। जो भी आपके सोशल मीडिया का यूज़र नेम होगा दोस्तों एक्स वाई जेड कुछ इस तरह से टाइप कर लेंगे और सिंपली राइट साइड में ओके कर देंगे। तो यहाँ पे आपको अपने सोशल मीडिया का यूज़र नेम कुछ इस तरह से देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा अगर दोस्तों आप कुछ चेंजेस करना चाहते हैं इस पोस्टर में, वो करने के बाद इस पोस्टर को दोस्तों आपको अपने गैलरी में सेव कर लेना है। दोस्तों गैलरी में सेव करने के लिए सबसे ऊपर एक शेयर का ऑप्शन दिया हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस खुलेगा। बीच में दिखेगा दोस्तों आपको कस्टम, कस्टम पे क्लिक करके सबसे नीचे अल्ट्रा कर लेंगे और यहाँ से कर देंगे सेव टू गैलरी। जैसे सेव टू गैलरी करेंगे तो ये पोस्टर बन के आपकी गैलरी में सेव हो जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। अगर आपने अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।